अगर आपके पास खाना बनाने का टाइम नहीं है और आपको घर का खाना खाना हो तो ये रेसिपी आपके लिए है। सिर्फ पाँच से सात मिनट में बन जाने वाली रेसिपी है और सिर्फ आलू के साथ हम बनाएँगे दो तरह का आलू का रेसिपी, जिसको बनाने में आपको पाँच से सात मिनट से ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। चलिए बनाते हैं। कढ़ाई गरम करेंगे, कढ़ाई में तीन से चार चम्मच तेल डालेंगे। जैसे ही गर्म होता है उसमें हम जीरा डालेंगे। एक चौथाई यहाँ पर जीरा डाल दें। अभी ज़रूरी पॉइंट है, तेल को अच्छे से गर्म होने दें, ये बहुत ज़रूरी है, नहीं तो आपका जो सब्जी है वो कढ़ाई में चिपकने लगेगा। जीरा डालने के बाद तेल को अच्छे से गर्म होने दें, उसके बाद उसमें हम सब्जी डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर प्याज और आलू डाले हैं। प्याज आलू एक साथ डालना है आपको, इससे आपका टाइम बचेगा। और आलू को हमने छिलका नहीं निकाला है, मतलब जो आलू है ना उसको बिना छिले हुए काटना है, पतला काटना है, साथ में प्याज को भी साथ में डाल देना है। ये अलग तरह का बनता है, इसका स्वाद अलग सा आता है। इसके बाद यहाँ पर नमक डाल देंगे और हल्दी डाल देंगे। स्वाद अनुसार नमक डाल दें और एक चौथाई चम्मच हल्दी डाल दें। ये दो आलू है जिसको हमने पतले पतले काट रखे हैं। अब देखिए ज़रूरी पॉइंट, आपको आँच को बढ़ा कर रखना है और दो मिनट के लिए सब्जी को ऐसे ही चलाते रहना है बिना ढके हुए। दो मिनट इसको लगातार आप चलाते रहें, ढकना नहीं है और आँच को बढ़ा कर रखना है। ये दो बात आपको ध्यान में रखनी है। जल्दी पकती है इससे aloo ki sabji. इसके बाद यहाँ पर हम कटा हुआ हरी मिर्च डालेंगे। तीखा जितना खाते हैं ना आप उस हिसाब से यहाँ पर हरी मिर्च डाल दें। मैंने यहाँ पर दो हरी मिर्च को छोटे टुकड़ों में काट के डाल दिया है, ज़्यादा छोटा नहीं किया है, थोड़ा थोड़ा बड़ा है। इसके बाद इसको ढक देंगे। ढकने के बाद इसको ना चार मिनट के लिए आपको पकाना है। उसके बाद ये सॉफ्ट हो जाता है। बस और कुछ नहीं करना है, थोड़ी देर के लिए और चला लें, कलर ऐसा दिखने लगेगा। आलू को चेक कर लें, आलू सॉफ्ट हो गई है। ये हमारा आलू प्याज का भुजिया बन के तैयार है, जिसको बनाने में आपको सिर्फ पाँच मिनट लगेगा अगर आपका आलू काटा हुआ है तो। आप एक बार मेरे तरीके से बनाइएगा। कढ़ाई को अच्छे से गर्म होने दीजिएगा, उसके बाद जैसे मैंने चलाया वैसे चलाना है। उसके बाद थोड़ी देर के लिए सब्जी को ढक देना है, सब्जी बन के तैयार हो जाती है। चलिए अब दूसरा बनाते हैं, मतलब दूसरी रेसिपी। यहाँ पर पैन को गर्म करेंगे, उसमें यहाँ पर दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल जैसे ही गर्म होता है इसमें हम आधे चम्मच कलौंजी डालेंगे। इसमें जीरा सरसों ये सब नहीं डालना है, कलौंजी डालना है। ये जो काला जीरा होता है वो डालना है। इस रेसिपी का जो स्वाद है वो इसी से आता है। तो इस रेसिपी का हीरो आप कलौंजी को ही बोल सकते हैं। तो बस इसको अच्छे से भून लेंगे। इसके बाद इसमें हरी मिर्च डालेंगे। अब जो हरी मिर्च है उसको तेल में अच्छे से भूनना है। ये दोनों ज़रूरी पॉइंट है, इसीलिए मैं बार बार बोल रही हूँ। मिर्ची को तेल में भूनने से जो मिर्ची का तीखापन है वो तेल में आएगा और इसी से आपका सब्जी का स्वाद बनेगा। अब इसमें हम आलू डाल देंगे। तो यहाँ पर ये उबला हुआ आलू है, मैंने दो आलू को उबाल कर छोटे टुकड़ों में काट लिया है। आलू को कुछ सेकेंड के लिए ऐसे चला लेंगे। इस रेसिपी को बनाने में आप आलू को उबाल लें, इससे ये जल्दी पक जाता है। तो अगर आपके पास कम टाइम है तो।
उबाल कर बनाएँ। यहाँ पर एक चौथाई चम्मच हल्दी डालेंगे और यहीं पर स्वाद अनुसार नमक भी डाल देंगे। तो इसमें ना नमक थोड़ा ज़्यादा डालना है क्योंकि हम इसमें पानी डालेंगे। तो यहाँ पर मैं आधे चम्मच नमक डाल रही हूँ। नमक, हल्दी डालने के बाद सब्ज़ी को दो मिनट के लिए आपको भूनना है, ऐसे ही भूनना है, उसमें पानी वानी नहीं डालना है अभी, इसको अच्छे से भूनना है, जिससे हल्दी अच्छे से तेल में उसका स्वाद आ जाएगा। हल्दी भून जाएगी तो स्वाद आता है सब्ज़ी में। इसके बाद इसमें एक कप पानी डालेंगे। आलू हमारा पहले से पका हुआ है तो ज़्यादा पानी नहीं डालना है, कप से नाप के एक कप पानी डालें या ज़्यादा आलू है तो डेढ़ कप पानी डाल दें। आलू को बस इसके बाद सिर्फ दो से तीन मिनट ही पकाना होता है, ज़्यादा पकाना नहीं होता है। ये सब डालने के बाद अच्छे से मिला देंगे, इसको ढक कर तीन मिनट के लिए पकाएंगे। मैं जितना टाइम बता रही हूँ सब्ज़ी उतना ही टाइम में बन जाता है। और ये सब्ज़ी है ना स्टेशन में भी मिलता है, कहीं पर आप देखिएगा इधर बिहार में स्टेशन पे पूरी के साथ ये सब्ज़ी दिया जाता है। तो इसको इस तरीके से हल्का हल्का तोड़ देंगे। यहाँ पर कढ़ी थोड़ा पतला लग रहा है, पानी पानी लग रहा है, तो आलू को इस तरीके से तोड़ दें। स्टेशन में इस सब्ज़ी को ऐसे ही दे देता है, बस मिर्ची और कलौंजी के साथ इसको पका के दे देता है। लेकिन यहाँ पर हम घर में बना रहे हैं तो हम इसमें थोड़ा सा गरम मसाला डालेंगे जिससे स्वाद थोड़ा सा बढ़ जाएगा। तो मैं यहाँ पर थोड़ा सा गरम मसाला डाल रही हूँ, एक चौथाई चम्मच गरम मसाला डालेंगे और इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इस सब्ज़ी में प्याज वगैरह डालना नहीं होता है, बस ऐसे ही इसको तेल और कलौंजी और हरी मिर्च के साथ बनाया जाता है। इसका स्वाद बहुत बढ़िया आता है और इसको पूड़ी के साथ दिया जाता है। तो आप घर में एक बार इसको पूरी पराठा रोटी किसी के साथ ट्राई कीजिएगा, बहुत ही स्वादिष्ट बनता है और कम मसाले और कम तेल में बनने वाली सब्ज़ी है ये। तो इस तरीके से आप दो तरीके से आलू को बना सकते हैं। टाइम सेविंग रेसिपी है, कम टाइम है तो दोनों रेसिपी को आप बना के खा सकते हैं घर में या किसी को खिला भी सकते हैं। दोनों सब्जी को आप रोटी, चावल, पूरी, पराठा किसी के भी साथ खा सकते हैं, सबके साथ इसका स्वाद बहुत बढ़िया आता है। और लास्ट में हम बोलेंगे आपको कुछ भी खाना पीना हो आप rekha recipe को सर्च करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें।